हाई दोस्तों इस रूडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि इन्फिनिक्स फोन में फ्रन्ट कैमरा ओपन नहीं हो रहा है कोई प्रॉलम आ रही है तो कैसे ठीक करेंगे तो इसके लिए मोवाइल के सेटिंग्स में जाना है फिर थोड़ा नीचे आएंगे तो यहाँ पर एप्स रहते हैं उस सेटिंग में आ जाएंगे इसी सेटिंग्स में आना है और यहाँ पर कैमरा को खोजना है तो देखिए उपर ही मिल जाएगा आपको कैमरा इस पर किलिक करना है यहाँ पर आप्सन मिलेगा फोर्स स्टोप का इस पर किलिक करना है और फोर्स स्टोप कर देना है इतना करने के बाद अब यहां पर permission का option है इस पर click करना है और नीचे आना है अब जो permission allow नहीं रहेगी उसे allow करना है जैसे कि देखे कैमरा location और storage allow नहीं है तो हम camera पर click करते हैं और जो उपर वाला option है allow वाला इस पर क्लिक करते हैं और वैक आते हैं तो देखे Allow हो गया इस तरीके से सभी परमिसन को Allow कर देना है तो देखे मैंने सभी परमिसन यहां से Allow कर दिया नीचे लिख करा रहा है No Permissants Denied तो इस तरीके से आपको भी कर लेना है फिर वैख आना है अब यहाँ पर एक option है storage usage का storage नाम से भी हो सकता है तो इस पर click करना है फिर clear data का option है इस पर click करना है और okay कर देना है ऐसा करने से कोई photo भी delete नहीं होगा तो अब बैएक आना है तो देखिए home screen पर आने पर अब अपने camera को open करना है यहाँ पर agree and continue menu कर देना है जैसे इतना कर लेते हैं जो भी problem रहेगी front camera में back camera में सब सही हो जाएगी और इस तरीके से आप भी ठीक कर सकते हैं तो उम्मेद है वीडियो आपको पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक और एक चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एक प्यारा सा कमेंट भी कर दीजिए थैंक यूँ